Welcome students on our BIIT channel. आज से uh, मैं सी के प्रोग्राम्स आपको डेमोन्स्ट्रेशन के रूप में लैपटॉप पे दिखाने शुरू करूंगा। उसके लिए ना आईडीई की ज़रूरत पड़ती है। आईडीई होती है integrated development environment. Integrated development environment का मतलब है कि आप वहीं पे प्रोग्राम टाइप करेंगे, वहीं कंपाइल करेंगे और वहीं एग्जीक्यूट करेंगे। तो उस आईडी के बारे में जब बात करते हैं तो आईडी मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल हैं, लेकिन मैं जिस आईडी पे काम करूंगा आपके सामने वो होगी Dev C plus plus. Dev C plus plus कैसे इंस्टॉल किया जाता है, इसकी इंस्टॉलेशन के बारे में आपको मिस्टर संचित बताएंगे।
हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि पंकज सर ने कहा था कि हम Dev C plus plus I D को यूज़ करेंगे अपने सी प्रोग्रामिंग के कोर्स में। तो चलिए इसको डाउनलोड और इंस्टॉल करना सीखते हैं। तो इसके लिए हमें पहले अपने गूगल क्रोम पे जाना होगा। तो चलिए गूगल क्रोम पे चलते हैं। तो गूगल क्रोम पे जाके आपको टाइप करना होगा Dev C plus plus. Dev C plus plus को टाइप करने के बाद आपको सबसे पहली जो लिंक शो हो रही है सोर्स फोर्ज डॉट नेट, इस पर क्लिक करना होगा। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक डाउनलोड बटन आ रहा है। तो इस डाउनलोड बटन पे जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ ही सेकंडों में आपकी डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। जैसे कि अब डाउनलोडिंग शुरू हो चुकी है, ये आप यहाँ देख सकते हैं। ये 48 एम बी की एक फ़ाइल है जिसको हमें अभी इंस्टॉल करना है। तो इसको हम इंस्टॉल होने देते हैं। तो जैसे कि टाइम नहीं वेस्ट करते हुए ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है, तो इसको मैं यहाँ पॉज करता हूँ। मैं अपने डाउनलोड्स में जाता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Dev C P P five point one one same software मैंने अभी इंस्टॉल करा था, वो सॉरी डाउनलोड करा था। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। इस पर आपको एक बार क्लिक करना होगा। जब आप क्लिक कर देंगे तो ये परमिशन मांगेगा, do you want to allow this app from an unknown publisher to make changes to your device, तो प्रेस येस। अब इसकी इंस्टॉलेशन प्रोसेस चालू होगा। ये देख सकते हैं आप कि ये इंस्टॉलेशन चालू हो चुकी है। तो इसके इंस्टॉलेशन में हम अभी देखेंगे। अभी पूछ रहा है सेलेक्ट ए लैंग्वेज, आप अपनी लैंग्वेज इंग्लिश चूज़ करेंगे, देन प्रेस ओके। फिर आप ये एग्रीमेंट पढ़ सकते हैं और अगर सही लगे तो I agree पे क्लिक कीजिए, मैं तो कहूँगा कि ज़रूर कीजिए। देन नेक्स्ट, फिर आप इसे इंस्टॉल पे क्लिक करके आपकी इंस्टॉल इंस्टॉलेशन चालू हो चुकी है। तो जब ये इंस्टॉल हो जाएगा फिर मैं आपको एक डेमो प्रोग्राम और रन के करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपको प्रोग्रामिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
एक नॉर्मल सा प्रोग्राम ले लेंगे हेलो वर्ल्ड प्रिंट करने का, ठीक है ना। तो इसको इंस्टॉल होने देते हैं, ये कुछ टाइम लेगा, लगभग 40 से 50 सेकंड। जैसे कि ये इंस्टॉल हो चुका है तो यहाँ पर रन Dev C++ पर टिक है। अगर आप जब ही रन करना चाहते हैं तो इसको टिक रहने दीजिए, अगर नहीं करना चाहते तो इसको आप डी सेलेक्ट भी कर सकते हैं। तो हम रन करना चाहते हैं तो हम फिनिश पे क्लिक करेंगे, अभी ओपन होगा। अब जैसे कि ओपन हो चुका है, ये लैंग्वेज वगैरह पूछेगा, सेटअप मांग रहा है, तो नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाइए, ओके प्रेस कर दीजिए। अब ये कंसोल हमारा खुल चुका है। तो इस कंसोल में कई सारे ऑप्शंस होते हैं। पहला ऑप्शन होता है फाइल, जिसमें से आप न्यू फाइल बना सकते हैं, पुरानी फाइल को ओपन कर सकते हैं, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर सकते हैं प्रोजेक्ट्स को, क्योंकि एक आईडीई है तो इसके अंदर सब कुछ होता है। इसमें एडिट का भी ऑप्शन होता है, सर्च भी होता है, व्यू भी होता है, प्रोजेक्ट्स, एग्जीक्यूट, टूल्स। अब इसके अंदर जैसे कि हम एक नई फाइल बनाते हैं तो नई फाइल को हमको इस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद कंट्रोल एस को प्रेस करना है। ये एक मस्ट है, क्योंकि अब जैसे कि सेव करने का ऑप्शन फाइल पे जाके हम सेव, सेव एस पे क्लिक करते हैं, ठीक है। जब हम सेव एस करेंगे तो हम इसमें से कोई भी एक लोकेशन चूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि मैंने ये लोकेशन ही चूज़ करी, अब मुझको यहाँ पे अपने प्रोग्राम का नाम देना होगा। तो जैसे कि मैं नाम देता हूँ डेमो, तो डेमो। अब इसके अंदर एक ग्लिच है, क्योंकि हम सी प्रोग्रामिंग पढ़ रहे हैं और ये C save as type C plus plus पे डिफ़ॉल्ट सेट है, तो हमको एक चीज़ याद रखनी होगी कि हमें एक्सटेंशन डॉट सी ही सेव करना है हमेशा, क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं जो सी की सी प्लस प्लस में नहीं चलती हैं। ज़्यादातर वैसे तो सभी चल जाती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आती हैं, किसी टाइम पे एरर आता है जो कि आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे सिर्फ इस एक एक्सटेंशन की वजह से। तो डॉट सी हमेशा याद रखें कि इसको प्रोग्राम बनाने से पहले डॉट सी एक्सटेंशन से ज़रूर सेव करें। तो अब हम इसको डॉट सी से सेव कर लेते हैं। अभी हमारा डेमो डॉट सी आ चुका है, ठीक है। तो अब हमें इसमें प्रोग्राम बनाना है, ठीक है। तो अभी आप प्रोग्रामिंग पढ़ी होगी, अगर समझ में आए तो अच्छी बात है, अगर नहीं आए तो पंकज सर आपको समझा ही देंगे। मैं बस आपको दिखाता हूँ कि आउटपुट कहाँ से आता है, कंपाइल कैसे करते हैं, रन कैसे करते हैं, ठीक है ना।
ये जो ऑप्शन होता है ये कंपाइल का होता है। आप F9 प्रेस करके भी कंपाइल कर सकते हैं, F10 से रन कर सकते हैं और F11 से Compile and Run दोनों एक साथ हो जाते हैं। तो मैं तो F11 का ज़्यादातर यूज़ करता हूँ अपनी प्रोग्रामिंग में। इसके अंदर एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी, ये ऑटो सेव नहीं होता है। इसके अंदर आपको कंट्रोल एस दबा के हमेशा सेव करना होगा, ठीक है ना। तो चलिए एक प्रोग्राम बनाते हैं। ठीक है, अब प्रोग्राम जैसे कि बन चुका है, अब हम इसको सेव करेंगे सबसे पहले। अब जैसे कि सेव हो चुका है तो Compile and Run वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे कि रन हो रहा है तो ब्लैक स्क्रीन आ चुकी है, इसका मतलब इसके अंदर कोई भी एरर नहीं है। और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो चुका है। तो मतलब हमारा प्रोग्राम भी ठीक था, अब हमारा सॉफ्टवेयर भी सही चल रहा है। तो अब जो भी चीज़ें पंकज सर पढ़ाते जाएं आप इस पर अप्लाई करते जाएं। अगर सॉफ्टवेयर में या किसी भी चीज़ में कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हम आपकी क्वेरी ज़रूर सॉल्व करेंगे। तो थैंक यू।